Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa और आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to upload and download PDF files using PHP in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस मैं आपको दो तरीके दिखाना चाहूंगा। That is, सबसे पहला तरीका ये है कि जब भी आप कोई ऐसे फाइल्स देखते हो, आई I mean mean, कोई भी वेबसाइट पे विजिट करते हो एंड वहां पे अगर इस तरीके से लिखा होता है download PDF now and then जब आप उस पर करते हो क्लिक तो दो सिनेरियो है, या तो ऑन द स्पॉट गाइस उस पर जैसे आप क्लिक करते हो आप नीचे देख सकते हो कि वो डाउनलोड हो गया है एंड लेटर ऑन आप उसको यूज कर सकते हो। और एक दूसरा सिनेरियो ये होता है कि गाइस अगेन एक ऐसे वेबसाइट पे आपने विजिट किया जहां पे सेम लिखा हुआ है download pdf now, लेकिन जब आप इन पे करोगे क्लिक तो आप देख सकते हो कि गाइस हमारे पहले सिनेरियो में क्या हुआ था कि ऑन द स्पॉट वो हमारे लोकल मशीन, आप जिस भी मशीन पे काम करो चाहे वो लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, वहां पे वो डाउनलोड हो जाता है। बट हमारा ये जो सेकेंड सिनेरियो है इसमें वो अभी तक हमारे लोकल मशीन पे डाउनलोड नहीं हुआ है, बल्कि उसी वेबसाइट के एक दूसरे न्यू टैब पे वो पेज ओपन हो गया है। Now you have the freedom कि आपको डाउनलोड करना है या नहीं। ठीक है गाइस, तो ये दो सिनेरियो है and most of the time many users prefer कि डायरेक्टली वो क्लिक करे इस तरीके से एंड बूम गाइस वो डायरेक्टली यहाँ पे डाउनलोड भी हो जाए, तो लोग ये ज्यादा प्रीफर करते हैं। ऑलराइट, तो गाइस आज हम ये दोनों तरीके देखने वाले हैं फ्रॉम स्टार्ट टू एंड, मतलब पीडीएफ फाइल को डाउनलोड भी करना है, एक वेबसाइट बनाना एंड then जब उस पर क्लिक करे तो वो डाउनलोड भी हो जाए बाय यूजिंग PHP। तो देखिए गाइस, सो गाइस आप देख सकते हो ऑलरेडी मेरे पास एक कोड है, लेकिन फिर भी मैं एक न्यू फाइल आई मीन एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ इस तरीके से। एंड आप देख सकते हो मैं सबसे नीचे आ चुका हूँ। ठीक है, तो अब मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इंडेक्स, इस तरीके से index dot P H P, because हम PHP पे काम कर रहे हो, राइट। एंड मेक श्योर करो आपका जैम टूल में अपाचे सर्वर ऑन हो। ऑलराइट ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने कोड को कॉपी कर लिया है एंड मैंने सिर्फ उतना ही कॉपी किया जो आई I mean mean, जिसमें कुछ है ही नहीं। अब बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं तो HTML tag open and close किया, हेड टैग के अंदर मैंने टाइटल टैग में जो भी लिखा आपको मालूम है इधर टॉप पे दिखाई देता है, this is it. And body tag के अंदर मैंने सेंटर टैग यूज किया जो कि HTML5 में अब यूज होता भी नहीं है, उसके बावजूद भी गाइस मेरे टेक्स्ट ऑटोमेटिकली सेंटर में, ठीक है, नहीं तो मैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर लिख सकता था। H2 में मैंने ये लिख दिया एंड मेरा पैराग्राफ टैग के अंदर मैंने बोल्ड करके इसको ऐड कर दिया। नाउ आप देख रहे होंगे कि ये download pdf now किधर है। सो गाइस ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए कभी भी अगर आप download pdf now कर रहे हो ना, तो बेसिकली अगर उसको डाउनलोड करना है तो एक ना एक पीडीएफ फाइल तो इसके साथ अटैच होना जरूरी ही है, राइट। तो वो पीडीएफ फाइल आप कहाँ से लेके आओगे? देखिए इट डजेंट मैटर आप कहाँ से लेके आते हो, चाहे आप यूआरएल का लिंक दे सकते हो, कोई private you know PDF file जो आपकी लोकल मशीन पे ऑलरेडी स्टोर हो। लेट्स से गाइस ये मेरा एक फाइल है, यहाँ पे आप देख सकते हो JavaScript dot P D F, basically JavaScript का पीडीएफ फाइल है। इसको मैं कॉपी करता हूँ, एस टी डॉक्स पे चल के आप देख सकते हो अभी जस्ट मैंने जो एक फोल्डर क्रिएट किया था यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। सो दिस इज इट. मैं इंडेक्स डॉट PHP पे काम कर रहा हूँ, उसी फोल्डर के अंदर ही मेरे पास एक और फाइल है दैट इज पीडीएफ वाला। सिंपल अभी मैं एंकर टैग यूज कर, आ, इसको anchor tag, this is it. H ref, hyper reference के अंदर आपको वो फाइल देना, that is J S dot P D F, this is it. And don't worry guys, ये वो तरीका है जो बहुत सिंपल बेसिक, लेकिन इसके बाद मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जिससे क्लिक करते ही ऑन द स्पॉट वो डाउनलोड हो जाए। And guys target attribute use करो गाइस, टारगेट में आप कुछ भी लिख सकते हो, हालांकि अंडरस्कोर ब्लैंक लिखते थे, बट I somehow figure कि अगर आप कुछ भी लिखते हो फिर भी वो नेक्स्ट टैब पे जाके ओपन होता है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, simple and paste, this is it. Control S, save कर लेता हूँ, कॉपी फाइल पाथ करता हूँ एंड ठीक इसी के बदले ही चिपका देता हूँ मैं यहाँ पे इस तरीके से। एंड एच टी डॉक्स तक को हटा के I will write local host इस तरीके से। ऑलराइट, इस तरीके से बन चुका है, ठीक है। अभी आप नोटिस करो डाउनलोड पे मैं क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, हमारा पहला जो सिनेरियो था that is super duper easy, हमने बहुत इजीली कर लिया। इसमें तो बेसिकली बैक एंड का यूज भी नहीं हो रहा है, राइट। इसको अभी मैं हटा देता हूँ, दिस इज इट। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे ये चाहिए कि जैसे इस पे मैं करूँ क्लिक ना, ऑन द स्पॉट हो हमारे लोकल मशीन पे जहां पे भी आपने पाथ को सेव करके रखा वहां डाउनलोड हो जाए बस, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक और न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ एंड दिस टाइम मैं लिख देता हूँ इस तरीके से index back end dot P H P, ठीक है। इस तरीके से मैं जाता हूँ गाइस, सेम इसी को ही डिटो में कॉपी करता हूँ, यहाँ पे चिपका देता हूँ, दिस इज इट. अभी मुझे क्या करना है, देखिए गाइस, मुझे अब एक और फाइल क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अब हम बैक एंड इसमें अटैच करें, ठीक है। तो उसका नाम मैं दे देता हूँ डाउनलोड डॉट पी एच पी। हालांकि आप कुछ भी दे सकते हो, ऐसा ऐसा कोई वो नहीं है कि डाउनलोड मैंने नाम लिखा तो आपको भी डाउनलोड ही लिखना है, ठीक है। ये इस पार्ट को मैं हटा देता हूँ। जब भी कोई इस एंकर टैग पे करे क्लिक तो मुझे उसको download dot P H P page पे रिडायरेक्ट करना है। तो मैं सिंपली इस तरीके से लिख दूंगा download dot P H P and then उसके साथ मैं एक वेरिएबल पास करना चाहता हूँ, दैट इज मेरा पीडीएफ फाइल का नाम जो कि है जेएस। तो गाइस यहाँ पे मैं सिंपली इस तरीके से फाइल एक मेरा एट्रीब्यूट है, आई I mean mean, मेरा एक वेरिएबल का नाम है। एंड मैं आपको बता दूंगा इसे बहुत सिंपल है। अगर आपको मैं कोई भी एक फाइल दिखा दूं जहां पे, हालांकि मेरे यहीं पे आपको मिल जाएगा, दिस इज इट. यहाँ पे भी गाइस आप देख सकते हो कि ये मेरा एक्चुअल में आ, ये देखिए यहाँ पे जूम कर देता हूँ मैं, और जूम और जूम कर देता हूँ। देखिए ये जो है ना एक्चुअल में मेरा लिंक है ये मेरे चैनल का, लेकिन उसके बाद we have a question mark and then आप व्यू अंडरस्कोर एज ऐसे करके देख सकते हो। बेसिकली ये मेरा वेरिएबल है और ये उसकी वैल्यू है, सिंपल। मतलब इस चैनल के साथ ये जो वेरिएबल है मैं पास कर रहा हूँ ये वैल्यू के साथ, ठीक है। ये हमने बहुत बार देखा गया हमारे PHP के कोर्स पे। तो बेसिकली यहाँ पे भी मैं वही कर रहा हूँ, ये मेरा इस फाइल पे तो जाना ही जाना है उसको क्लिक करने पे, लेकिन इसी के साथ मैं एक और वेरिएबल पास कर रहा हूँ एंड दैट इज मेरा ये पीडीएफ फाइल का नाम, दैट इज जेएस, सिंपल। मैंने उसकी वैल्यू भी पास कर दी, दिस इज इट. अब जब भी यूजर इस पे करेगा क्लिक तो वो download dot P H P page पे जाएगा। तो PHP पेज को मैं क्रिएट कर लेता हूँ, ओपनिंग स्क्रिप्ट, ये मेरा क्लोजिंग स्क्रिप्ट। गाइस सबसे पहले आपको मेक श्योर करना है कि आपने ये जो फाइल भेजा है ठीक है, उसको आपको एज ए पीडीएफ फॉर्मेट में बनाना है। तो देखिए क्या है, इस तरीके से फाइल करके एक मैं न्यू वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ। एंड जैसे आपको याद होगा गाइस, हम या तो डॉलर गेट या तो dollar post, that is जो सुपर ग्लोबल वेरिएबल था, हम डॉलर गेट का यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे। एंड यहाँ पे मैं सिंपली उसका नाम लिख दूंगा, किसका, यहाँ पे ये जो मेरा वेरिएबल का नाम है, तो मैं इस तरीके से लिख देता हूँ file, this is it. And मुझे क्या करना है कि ये जो फाइल है ना बेसिकली, इस फाइल, ये फाइल क्या है बेसिकली, ये मेरा एक्चुअल में जो पीडीएफ है ना उसका फर्स्ट नेम है। एंड उस फर्स्ट नेम को अगर मैं डॉट पीडीएफ कर दूं तो वो मेरा एक्चुअल में एक पीडीएफ का फाइल बन जाता है। तो मैं अब यहाँ पे कॉन्कैटिनेट करने वाला हूँ इस तरीके से। मैं यहाँ पे जाता हूँ एंड ठीक डबल कोट्स के अंदर मैं डॉट पीडीएफ लिख रहा हूँ एंड इसको क्लोज कर, दिस इज इट. तो बेसिकली यहाँ तक मेरा आएगा जेएस एंड एक्चुअल में पता भी क्या हो जाएगा, डॉलर फाइल के अंदर ना मेरा ये जो जेएस है, जेएस आया एंड उसमें मैंने डॉट पीडीएफ को कर दिया concatenate and this is it. मुझे यही तो दिखाना है, जेएस डॉट पीडीएफ है कि नहीं। तो इतना मेरा काम हो गया गाइस। एंड एक चीज़ आपको मेक श्योर करना है कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है दैट इज ऑलराइट. यहाँ पे देखिए, अगर आपको कोई भी फाइल है, ठीक है, अगर उसको आपको डायरेक्ट डाउनलोड करवाना हो ना, then you have to write content disposition, ठीक है, ऑलराइट ये नहीं है बेसिकली, <laughs> सॉरी ये रहा इधर कंटेंट डिस्पोजिशन अटैचमेंट। इनलाइन मतलब जैसे क्या हुआ, अभी हमारे साथ जो केस हो रहा था, मैंने क्लिक किया वो दूसरे पेज से दूसरे टैब पे ओपन हो गया, लेकिन हमें ऑन द स्पॉट फोर्स नहीं भाई, हमें नहीं दिखाना है, मुझे डाउनलोड करवाना है, तो आपको अटैचमेंट लिखना है एंड देन फाइल नेम में आपका जो भी फाइल का नाम हो वो आप लिख सकते हो। सो मैं वही यूज़ करने जा रहा हूँ गाइस, प्रॉपरली यूज़ करना आपको हेडर डबल कोट्स के अंदर आप इस तरीके से content hyphen and then disposition, इस तरीके से डिस्पोजिशन, ठीक है, आपकी इसकी वैल्यू देनी है दैट इज अटैचमेंट, आप ठीक है, आपको सेमीकॉलम देके इसको एंड करना है एंड आपका जो भी फाइल का नाम होगा, ठीक है। बेसिकली ये आप देख सकते हो कि ऑलरेडी ये है एट्रीब्यूट ऑलरेडी दिया हुआ है दैट इज फाइल नेम, तो आपको इस तरीके से फाइल का नेम देना है गाइस। एंड अब यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, इक्वल टू गाइस इसको मैं एज इट इज रख के मैं बेसिकली इसको एनकोड करने वाला हूँ। बेसिकली इसको मैं एनकोड नहीं सॉरी कॉन्कैटिनेट कर रहा हूँ and simple by using URL, आप देख सकते हो यूआरएल एनकोड आ चुका है यहाँ पे। एंड इसमें मैं गाइस ये वाला जो मेरा फाइल है इसको पास कर रहा हूँ एंड दिस इज इट. इस, इस तरीके से मैंने फाइल का नेम यहाँ पे एनकोड करके पास कर दिया है। ऑलराइट, नाउ अब मुझे क्या चाहिए गाइस, इसके साथ और दो तीन लाइनें जो लिखा जाता है दैट इज यहाँ पे जहाँ पे content type application force download या तो ऑक्टेड स्ट्रीम या डाउनलोड। बेसिकली यहाँ पे देखो क्या लिखा गया, even worse I see this kind of, मतलब ये आप ना भी लिखो तो भी यू मतलब कोई काम ही नहीं। तो सिंपली ये लिखना जरूरी दैट इज नहीं, मुझे फोर्सफुली डाउनलोड करवाना है हमारे लोकल मशीन पे, सिंपल। अब सिर्फ डाउनलोड करके तो कुछ होगा नहीं ना, हमें उसको एक्चुअल में रीड भी तो करना है, फाइल को ओपन भी तो करना पड़ेगा।
सो डॉलर एफ बी एक मैंने न्यू वेरिएबल क्रिएट किया। यहाँ पे एक हमारे पास फंक्शन है दैट इज फाइल को अगर ओपन करना हो तो इस तरीके से आप ओपन कर सकते हो। फाइल का नाम आपको देना है एंड गाइस आपका फाइल का नाम यहाँ पर है सिंपल, ठीक है गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मोड कैसे आप read, read write, only write इस तरीके से दे सकते हो। मैं डबल कोट्स के अंदर ओनली रीड, हमें सिर्फ उसको करना है रीड। एंड गाइस अब रीड कैसे करोगे, रीड करने सपोज ये मेरा पीडीएफ का फाइल है, जैसे मेरे पीडीएफ के फाइल है, इसमें एक लाइन दो लाइन मतलब कितने सारे पेजेस है ना, स्टार्ट टू एंड हमें पूरे मूव करने पड़ेंगे। तो उसके लिए हमें लूप चलाना है दैट इज, एंड लूप चलाने के लिए वी हैव फंक्शन, मैं लिख रहा हूँ that is F end of file, F E O F एक हमारे पास फंक्शन है, यहाँ पे आपको सिंपली उसको पास कर देना है। एंड नॉट मतलब ये कि जब तक वो खत्म नहीं हो जाता तब तक चलाते रहो बस इस लूप को, सिंपल, ठीक है। एंड सिंपली एको लिख रहा हूँ एंड सिंपल एको के बाद गाइस यहाँ पे हमें क्या करना है, अब हमने उसको चेक कर लिया, हम फ्रॉम स्टार्ट टू एंड तक हम उसको चेक कर रहे हैं, सिर्फ चेक नहीं कर रहा, हमें उसको एक्चुअल में रीड भी करना है। तो फाइल को रीड करने के लिए we have F read function and आपको गाइस क्या करना है, सिंपल किस फाइल को रीड करना है, हमें इस वाले फाइल को रीड करना है जो कि ऑलरेडी ओपन है, राइट। ओपन वाले फाइल को रीड करना है एंड लेंथ आपको यहाँ पे बाइट्स पे देना है। इसमें बेसिकली ऐसी एट वन नाइन टू दे रहा हूँ बस। तो गाइस आप लोगों को मैं एक टास्क देना चाहूँगा, एक चैलेंज देना चाहूँगा। यहाँ पे हम जो वैल्यू देते हैं ना दैट इज इन बाइट्स, लेकिन अगर आप नोटिस करोगे you know इस बाइट्स के ऊपर वाले <laughs> आई मीन जो फाइल्स है उसको भी हम डाउनलोड कर सकते हैं, तो वो ऐसा क्यों हो रहा है, तो मुझे आप बताओ नीचे कमेंट करके कि एक्चुअल में इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, ठीक है। हालांकि ये आपका लेंथ है फाइल का एंड हम बाइट्स में उसको पास कर रहे हैं, लेकिन एग्जैक्टली मीनिंग क्या है इसका आप नीचे कमेंट करके मुझे बताना जरूर। एंड अगर आपको बड़े फाइल्स के साथ you know डील करना हो तो you have to simply write flush function. And मैं आपको बताना चाहूँगा बेसिकली आपकी जो रीडेबिलिटी उसको इंप्रूव करता है। एंड यहाँ पे सिंपली लिखा है flushes the system write buffers of PHP. आप बस इतना समझ लो कि गाइस आपके जो बड़े फाइल्स है उसको डाउनलोड करने में ये आपकी हेल्प करेगा। एंड गाइस आपने ओपन किया, आपने ये चेक किया कि फ्रॉम स्टार्ट टू एंड हम उसको रीड कर रहे हैं या नहीं, आपने you know उसकी बेटर रीडेबिलिटी के लिए या बेटर डाउनलोड के लिए ये फ्लश फंक्शन यूज किया। एंड लास्ट में आपने जो भी ओपन किया तो उसको कर दो क्लोज, सिंपल हैंडल में आपको फाइल पास कर देना एफ बी इस तरीके से simple. And this is it guys, आपको इतना ही कोड लिखना है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। अब ये जो पार्ट है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी फाइल पाथ, एंड यहाँ पे चलता हूँ ठीक इसके बदले। एंड यहाँ पे मैं गाइस मैं क्या करता हूँ, एच टी डॉक्स तक इसको हटा देता हूँ एंड मैं लिख देता हूँ इस तरीके से local host and enter hit करता हूँ। So guys three two one and boom guys, आप देख सकते हो डाउनलोड हो चुका है। हालांकि फोर एम बी का फाइल है फिर भी ये डाउनलोड हो चुका है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड आई रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। हमने जहां दो सिनेरियो देखे, कि वंस आप क्लिक करते हो तो वो नेक्स्ट टैब पे ओपन हो जाता है। एंड अगर आपको डाउनलोड करना हो डायरेक्टली क्लिक करते ही, that is because of this again, that is attachment. हालांकि डाउनलोड होता तो ज़्यादा बेटर लगता, लेकिन अटैचमेंट बस सिंपल आपको इतना ध्यान रखना है। सो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस बनाते रहता हूँ एंड मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप उसको मिस कीजिए। सो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया, सो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देता है, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। कुछ डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.